प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे राजनीतिक आधुनिकीकरण की अवधारणा, जो कि प्रत्येक प्रतियोगिता परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। चाहे यूपीएससी एग्ज़ाम हो, यूजीसी नेट एग्ज़ाम हो, कॉलेज लेक्चरर, स्कूल लेक्चरर, इसी के साथ में सेकंड ग्रेड एग्ज़ाम हो, टीजीटी पीजीटी हो, इत्यादि सभी परीक्षाओं में राजनीतिक आधुनिकीकरण की अवधारणा से संबंधित प्रश्न अवश्य ही पूछा जाता है। जैसा कि लगातार विद्यार्थियों ने कहा कि सर आप पहले हमें राजनीतिक आधुनिकीकरण समझाइएगा, मैं उनकी बातों को मानते हुए आज राजनीतिक आधुनिकीकरण के ऊपर चर्चा करेंगे। तो सर्वप्रथम मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, जिससे प्रतिदिन जो हम वीडियो अपलोड करते हैं उसकी सूचना आपको प्राप्त हो सके। इसी के साथ में हमारी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे सभी विद्यार्थियों का हित हो सके। सभी विद्यार्थियों का हित ही मेरा हित है, सभी विद्यार्थियों की सफलता ही मेरी सफलता है। तो आज हम राजनीतिक आधुनिकीकरण क्या चीज़ है, इसका अर्थ और परिभाषा के ऊपर चर्चा करेंगे। ध्यान दीजिएगा, मैंने अक्सर देखा है कि यहाँ तक यूपीएससी की तैयारी करने वाले विद्यार्थी भी राजनीतिक विकास, राजनीतिक आधुनिकीकरण को एक मानते हैं, एक मान बैठते हैं, एक नहीं है ये। या फिर वो आधुनिकीकरण को और पाश्चात्यकरण को एक ही मान बैठते हैं। नहीं, ये भी एक नहीं है, अलग-अलग हैं। पाश्चात्यकरण अलग चीज़ है, आधुनिकीकरण अलग चीज़ है। तो आज हम राजनीतिक आधुनिकीकरण को समझें, इससे पहले मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आधुनिकीकरण ही क्या है। राजनीतिक आधुनिकीकरण बाद में समझेंगे आप, पहले आधुनिकीकरण समझो। मैंने अक्सर देखा है कि विद्यार्थी पाश्चात्यकरण को ही आधुनिकीकरण समझ बैठते हैं। जैसे आज हम देखते हैं, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको राजनीति की दुनिया से अलग हटते हुए, कि फैशन के क्षेत्र में मुझे बताइए, जो कपड़े पहने जाते हैं वो तन को, शरीर को ढकने के लिए पहने जाते हैं। लेकिन आप बताइए कि हम कोई शर्ट पहनते हैं या पैंट पहनते हैं, मैं यहाँ पर किसी गलत रूप में कुछ नहीं कह रहा हूँ, मगर मैं यहाँ आधुनिकीकरण और ये जो इधर मैंने लिख भी दिया है पाश्चात्यकरण के ऊपर एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो शर्ट को यहाँ से कट कर लेना यहाँ तक, उसके बाद में यहाँ ज़रा सा फीते टाइप में होना, उसके बाद में यहाँ फीता टाइप होना, नीचे हम पैंट पहनते हैं वो भी यहाँ से कट, यहाँ से कट, यहाँ से कट, यहाँ से कट। तो क्या जब हम उन विद्यार्थी से पूछते हैं कि बेटा ये क्यों पहनते हो आप, बोले सर आप कैसी बात कर रहे हो, आधुनिक ज़माना है, आधुनिकीकरण हो रहा है, दुनिया बदल रही है, आप कैसी बात कर रहे हो। तो वो बोलते हैं कि आधुनिकीकरण हो रहा है। नो, ये आधुनिकीकरण नहीं है, ये पाश्चात्यकरण है। क्यों, क्या डिफरेंस है, ये मैं चर्चा यहाँ करूँगा। यहाँ तो हम इसकी पृष्ठभूमि तैयार कर रहे हैं कि मेरे प्यारे विद्यार्थियों, राजनीतिक आधुनिकीकरण को आप तभी समझेंगे जबकि वास्तव में आप आधुनिकीकरण को समझेंगे कि आधुनिकीकरण ही क्या चीज़ है। देखिएगा, वास्तव में जब हम समाजशास्त्र के अंतर्गत आधुनिकीकरण की अवधारणा का अध्ययन करते हैं, देखिएगा जो आधुनिकीकरण शब्दावली है राजनीति विज्ञान में समाजशास्त्र से ली गई है, नोट कीजिएगा कहाँ से ली गई है, समाजशास्त्र से ली गई है। तो जब समाजशास्त्र के अंतर्गत हम आधुनिकीकरण का अध्ययन करते हैं तो जितने भी विद्वानों ने इसकी परिभाषाएं दी हैं, चूंकि यहाँ हमें उन सभी परिभाषा की आवश्यकता नहीं है, हम तो राजनीतिक आधुनिकीकरण को समझेंगे, तो उन सभी विद्वानों की परिभाषाओं का एक ही निचोड़ निकलता है, और वो निचोड़ ये है कि आधुनिकीकरण एक विवेकपूर्ण तर्कसंगत तरीके से होने वाले परिवर्तनों की प्रक्रिया है। नोट कीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात है। मैंने केवल ये नहीं कहा है कि आधुनिकीकरण परिवर्तन की प्रक्रिया है, नो, परिवर्तन तो कैसा भी हो सकता है, उसमें हो सकता है समाज के मूल्यों को, साध्यों को, गंतव्यों को ध्यान में नहीं रखा जाए। जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि अंग प्रदर्शन करना, क्या ये आधुनिकीकरण है? क्या ये जो कपड़ों के बारे में परिवर्तन हो रहा है ये आधुनिकीकरण है? नहीं, ये पाश्चात्यकरण है। अंग प्रदर्शन करना हमारी समाज व्यवस्था का साध्य नहीं है, हमारी समाज व्यवस्था का लक्ष्य नहीं है, हमारी समाज व्यवस्था का गंतव्य नहीं है। हमारी समाज व्यवस्था तो ये कहती है कि जो हम कपड़े पहनते हैं वो हमें हमारे तन को, शरीर को ढकें, उसका प्रदर्शन ना करें। तो मेरे भाई, आधुनिकीकरण का सीधा सा मतलब होता है कि आधुनिकीकरण एक विवेकपूर्ण परिवर्तन की प्रक्रिया है। मतलब आधुनिकीकरण में वास्तविक रूप में परिवर्तन सम्मिलित होता है कि भाई परंपरागतता से हम आधुनिक बने, मगर परंपरागतता से आधुनिक बने तो इसमें जो परिवर्तन हो रहा है ना, वो मूल्य युक्त होना चाहिए। मतलब समाज के जो श्रेष्ठ मूल्य हैं, जो समाज के लक्ष्य हैं, जो समाज के नॉर्म्स हैं, मानक हैं, उनके अनुरूप परिवर्तन होना चाहिए। यदि उनके अनुरूप परिवर्तन हो रहा है तो उसे ही आधुनिकीकरण कहते हैं। आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में जो परिवर्तन होता है उसमें केवल प्रगति होती है, उसमें केवल सुधार होता है, उसमें हम ये कहेंगे कि ये किसी भी रूप में समाज व्यवस्था को बिगाड़ती नहीं है। समाज व्यवस्था के जो उच्च लक्ष्य गंतव्य होते हैं, मूल्य होते हैं, उनका पतन नहीं होता है इससे, आधुनिकीकरण से। जबकि पाश्चात्यीकरण में तो वास्तविक रूप में समाज के मूल्यों का पतन होता है। मेरे भाई ध्यान देंगे। तो वास्तव में आधुनिकीकरण क्या है, देखो तभी आप राजनीतिक आधुनिकीकरण समझेंगे जब आधुनिकीकरण समझ जाएंगे। तो आधुनिकीकरण क्या है, आप बोलिएगा आधुनिकीकरण विवेकपूर्ण। क्या कह रहा हूं मैं, देखिएगा मैंने इधर नोट भी कर दिया है, विवेकपूर्ण, जैसे तर्क संगति है विवेकपूर्ण, विवेकपूर्ण और मूल्य युक्त तरीके से परिवर्तन की प्रक्रिया है। आप सीधा भी कह सकते हैं आधुनिकीकरण विवेकपूर्ण तरीके से किया जाने वाला परिवर्तन है। मतलब कोई भी परिवर्तन होता है तो वास्तविक रूप में वह तर्कसंगत होना चाहिए, विवेकपूर्ण होना चाहिए। यदि विवेकपूर्ण और तर्कसंगत परिवर्तन है तो ही उसे आधुनिकीकरण कहा जाएगा। आधुनिक समाज में हम देख सकते हैं कि वास्तविक रूप में हमारी समाज व्यवस्था में जो परिवर्तन हो रहे हैं तो कुछ ऐसे परिवर्तन जो विवेकपूर्ण नहीं है मेरे भाई। मैंने अभी एग्जाम्पल दिया है फैशन के बारे में, तो इसमें अंग प्रदर्शन करना ये आधुनिकीकरण नहीं है। परिवर्तन तो हो रहा है, परिवर्तन तो हो रहा है, लेकिन वो परिवर्तन तर्क संगत नहीं है, विवेकपूर्ण नहीं है। भाई क्या ये तर्क संगत है, क्या ये विवेकपूर्ण परिवर्तन है कि हम अंग प्रदर्शन करें? नहीं। वास्तविक रूप में आधुनिकीकरण केवल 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 इसे ही कहेंगे जिसमें तर्क संगत तरीके से, विवेकपूर्वक तरीके से परिवर्तन किया जाए। इसलिए आप क्या समझे आधुनिकीकरण से कि आधुनिकीकरण एक परिवर्तन की प्रक्रिया है और एक ऐसा परिवर्तन जिसमें वास्तविक रूप में जो परिवर्तन होता है वह विवेकपूर्ण तरीके से, तर्कसंगत तरीके से, बुद्धिमत्ता के आधार पर, बुद्धिमत्ता के आधार पर परिवर्तन किया जाता है। ऐसा परिवर्तन ही आधुनिकीकरण कहलाता है। अब हमें तो किसको समझना है, राजनीतिक आधुनिकीकरण को। तो यस, इसमें जरा सी बात जोड़ दीजिएगा कि वास्तविक रूप में जब राजनीति के क्षेत्र के अंतर्गत भी तर्क संगत तरीके से, विवेकपूर्ण तरीके से, मूल्य युक्तता को ध्यान में रखते हुए राजनीति के क्षेत्र में परिवर्तन किया जाता है तो इसे राजनीतिक आधुनिकीकरण कहा जाता है। राजनीतिक आधुनिकीकरण के अंतर्गत वास्तविक रूप में परंपरागत, क्या कह रहा हूं मैं, परंपरागतता से आधुनिक समाज बनने की जो प्रक्रिया होती है उसे ही राजनीतिक आधुनिकीकरण कहा जाता है। मतलब राजनीतिक आधुनिकीकरण में जो परंपरागत संरचनाएं होती हैं उन संरचनाओं का धीरे-धीरे पतन होता है और आधुनिक राजनीतिक संरचनाओं को अपनाया जाता है। कैसे? जैसे मैं कहूँगा कि वास्तविक रूप में जब परंपरागत संरचना के अंतर्गत जो जाति, भाषा और धर्म होता है, इनका प्रभाव जैसे जैसे घटना शुरू हो जाता है और एक केंद्रीय सत्ता की स्थापना शुरू हो जाती है। वास्तविक रूप में हम ये भी कह सकते हैं, जैसे परंपरागत व्यवस्थाओं के अंतर्गत, परंपरागत संरचनाओं के अंतर्गत, परंपरागत राज व्यवस्थाओं के अंतर्गत, परंपरागत सामाजिक व्यवस्थाओं के अंतर्गत वास्तविक रूप में यदि हम देखें तो वहाँ नौकरशाही नामात्र की होती है, जबकि आधुनिक राजनीतिक व्यवस्थाओं में नौकरशाही की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। यस, जिस देश में जितनी ज़्यादा नौकरशाही की संख्या होती है, जिस देश में जितनी मजबूती से केंद्रीय सत्ता का निर्माण हो जाता है, वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था उतनी ही आधुनिक होती है। एक बात और ध्यान रखेंगे, राजनीतिक आधुनिकीकरण की जो प्रक्रिया है वो हमेशा आगे की तरफ बढ़ती है, ये वापस नहीं आ सकती। मतलब वो उल्टनीय नहीं है, केवल प्रगति की तरफ जाएगी, आगे की तरफ जाएगी, इसमें केवल सुधार होगा, ये पीछे की तरफ नहीं आ सकती। जबकि राजनीतिक विकास की जो अवधारणा है इसके अंतर्गत वास्तविक रूप में कह सकते हैं पीछे की तरफ भी आती है, मतलब वो उल्टनीय भी है। कैसे? जैसे सैमुअल पी हंटिंगटन ने राजनीतिक पतन का सिद्धांत दिया है कि भाई इसके अंतर्गत वास्तविक रूप में राजनीति का पतन भी हो सकता है, लेकिन आधुनिकीकरण में तो डेफिनेटली आगे की तरफ बढ़ा जाएगा। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, राजनीतिक आधुनिकीकरण में तो क्या होता है, देखो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे पूर्व दिशा से पश्चिम दिशा की तरफ एक नदी बह रही है, समझना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पूर्व दिशा से पश्चिम दिशा की तरफ एक नदी बह रही है। आप जहां भी जिस स्थान पर बैठे हैं वहां आप देखिएगा पूर्व कौन सी तरफ है, पश्चिम कौन सी तरफ है। पूर्व दिशा से पश्चिम की तरफ नदी बह रही है। मैं यहाँ जैसे बता रहा हूँ, इधर पूर्व है या पश्चिम है, पूर्व से पश्चिम की तरफ नदी का बहाव है। तो राजनीतिक आधुनिकीकरण में तो क्या होता है, उस बहाव के साथ चलना पड़ता है, आप रुक नहीं सकते, समय के हिसाब से परिवर्तन होगा ही होगा। जैसे आज पूरी दुनिया में राजतंत्र का लोकतंत्रीकरण हो रहा है, यस, ये राजनीतिक आधुनिकीकरण की निशानी है। क्या कहा मैंने, राजतंत्र का लोकतंत्रीकरण हो रहा है। तो इसमें आपको कोई प्रयास करने की जरूरत नहीं है, आपको बहाव के साथ चलना पड़ेगा। और यदि बहाव के साथ नहीं चल रहे हैं और आपने डट कर किस तरीके से मुकाबला किया तो आपके पैर उखाड़ दिए जाएंगे पानी के द्वारा और आपको बहा दिया जाएगा। इसलिए आप नदी के बहाव के साथ चलिएगा। इसलिए वास्तविक रूप में राजनीतिक आधुनिक प्रक्रिया समय के साथ चलने वाली है, समय के हिसाब से इसमें चलना चाहिए। जबकि राजनीतिक विकास क्या होता है, इसमें इसमें नदी का बहाव जो पूर्व से पश्चिम की तरफ है, तो इसमें हमें पश्चिम की तरफ, पश्चिम से पूर्व की तरफ चलना पड़ेगा। मतलब नदी को चीरते हुए इसमें प्रयास करना पड़ेगा, प्रयास करना पड़ेगा, धक्का लगाना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसका मतलब वास्तविक रूप में राजनीतिक आधुनिकीकरण समय के हिसाब से परिवर्तन की प्रक्रिया है, इसके साथ हमें चलना पड़ेगा, जबकि राजनीतिक विकास में हमें स्वयं को प्रयास करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। अब देखिएगा, अब यहाँ आइए, आप इसको समझें, मैंने यहाँ नोट कर दिया है। एक विद्वान है, चूंकि हमें राजनीतिक आधुनिकीकरण को समझना है, फिर भी मैंने यहाँ नोट कर दिया है कि आधुनिकीकरण क्या है, जिससे कि आप नोट कर सकें, क्योंकि राजनीतिक आधुनिकीकरण तभी समझेंगे जब आप आधुनिकीकरण को समझ जाएंगे। तो देखिएगा यहाँ लर्नर क्या करें, आधुनिकीकरण विवेकपूर्ण परिवर्तन की प्रक्रिया है। मतलब आधुनिकीकरण वास्तविक रूप में परिवर्तन की प्रक्रिया है, लेकिन वो परिवर्तन कैसा हो? परिवर्तन तो पाश्चात्यकरण में भी होता है, पश्चिमीकरण में भी होता है, <laughs> लेकिन आधुनिकीकरण में विवेकपूर्ण परिवर्तन होता है, बुद्धि संगत परिवर्तन होता है, तर्क संगत परिवर्तन होता है, सोच समझ का परिवर्तन है, समाज के जो साध्य हैं, मूल्य हैं, गंतव्य हैं, लक्ष्य हैं, उनके अनुरूप परिवर्तन होता है। तो आधुनिकीकरण विवेकपूर्ण परिवर्तन की प्रक्रिया नोट कीजिएगा। अब ये तो हो गया आधुनिकीकरण। अच्छा, इसके बाद में हम राजनीतिक आधुनिकीकरण की कुछ परिभाषाएं आपके लिए नोट कर दी हैं, आप नोट कीजिएगा। जेम्स एस कोलमैन क्या कह रहे हैं राजनीतिक आधुनिकीकरण की परिभाषा देते हुए? देखो ये तो आपको ध्यान में रखना है कि विवेक संगत या विवेकपूर्ण परिवर्तन की प्रक्रिया आधुनिकीकरण है। तो राजनीति में जब विवेकपूर्ण तरीके से परिवर्तन किया जाता है तो वही राजनीतिक आधुनिकीकरण कहलाता है, और है ही क्या इसमें। चलिए, कोलमैन क्या कह रहे हैं, राजनीतिक आधुनिकीकरण संक्रांतिकालीन समाजों की। अच्छा, संक्रांतिकालीन समाज का मतलब क्या होता है? देखो, हम वास्तव में आधुनिकीकरण का जब अध्ययन करते हैं, मतलब राजनीतिक आधुनिकीकरण का, तो इसमें परंपरागत समाज, संक्रमणकालीन समाज जो कि मध्यम स्तर के समाज होते हैं, और आधुनिक समाज। तो इन तीनों में जो बीच का चरण आता है उसको कहते हैं संक्रांतिकालीन। मतलब जो ना तो पूर्ण रूप में परंपरागत हैं ना पूर्ण रूप में आधुनिक हैं, वो बीच की अवस्था में है। तो संक्रांतिकालीन समाजों की राजनीतिक व्यवस्थाओं में होने वाले संरचनात्मक, संरचनात्मक मतलब वहाँ जो सत्ता का केंद्र होता है परंपरागतता से हट करके आधुनिकता की तरफ आ जाता है। मतलब जाति, भाषा, इनकी जो सत्ता है उस सत्ता का धीरे धीरे ढीलापन होता है, शक्तियां सिमटती चली जाती हैं, जबकि केंद्रीय सत्ता के हाथों में सत्ता आ जाती है। ध्यान दीजिएगा, संरचनात्मक तथा सांस्कृतिक परिवर्तनों का समूह है। मतलब ऐसी राज व्यवस्था में वास्तविक रूप में संरचनात्मक परिवर्तन हो जाता है और सांस्कृतिक परिवर्तन होता है। इन परिवर्तनों का संबंध राजनीतिक व्यवस्थाओं से संबंधित संस्थाओं, संरचनाओं, प्रक्रियाओं तथा व्यवहार प्रतिमानों से होता है। मतलब प्रत्येक दृष्टि से, चाहे वहाँ संस्थाएं हों, संरचनाएं हों, प्रक्रियाएं तथा व्यवहार हो, इन सभी में विवेकपूर्वक तरीके से परिवर्तन आ जाता है। जैसे मैंने अभी आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि वर्तमान समय में पूरी दुनिया के अंतर्गत राजतंत्र का लोकतंत्रीकरण होता जा रहा है। भाई कुछ देश ऐसे हैं जिनमें किसी भी रूप में कोई क्रांति नहीं की गई है और शांतिपूर्वक तरीके से राजतंत्र का लोकतंत्रीकरण हो गया है। आप ब्रिटेन का एग्जाम्पल देख सकते हैं, आज राजा का पद अभी बना हुआ है वैसे वहाँ है, परंतु राजा के हाथ में कोई शक्तियाँ नहीं है। तो ये जो संस्थागत और संरचनात्मक परिवर्तन हो रहा है ना, वही तो राजनीतिक आधुनिकीकरण है। यस, तो इसका मतलब राजनीतिक आधुनिकीकरण में जो संस्थाएं होती हैं, जैसे परंपरागत संस्थाएं हैं, जाति भाषा हैं, तो आज वास्तविक रूप में राजनीतिक आधुनिकीकरण में धीरे धीरे कमजोर पड़ती जा रही है। और इसी के साथ में जो संरचनाएं हैं, आप देखिएगा आज राजा के हाथों में किसी प्रकार की कोई शक्तियां नहीं है, औपचारिक नाम मात्र का शासक है ब्रिटेन के अंतर्गत। इसी प्रकार से वास्तविक रूप इसकी प्रक्रिया और व्यवहार में परिवर्तन हो रहा है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि राजनीतिक संरचना और संस्थाओं और प्रक्रियाओं के अंतर्गत जो विवेकपूर्ण तरीके से परिवर्तन किया जाता है उसे ही राजनीतिक आधुनिकीकरण कहा जाता है। यस, आइए इधर आप दूसरी जो डेफिनेशन दी है वो क्लॉड ई वेल जूनियर ने दी है। नोट कीजिएगा, राजनीतिक आधुनिकीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है, एक ऐसी प्रक्रिया प्रक्रिया है, एक ऐसी प्रक्रिया है जो संसाधनों के विवेकपूर्ण, फिर वही बात आ गई, जो संसाधनों के विवेकपूर्ण मतलब किसी भी देश के अंतर्गत जो संसाधन होते हैं उन संसाधनों का विवेकपूर्ण उपयोग पर आधारित है। मतलब उन संसाधनों का बुद्धिमत्ता से, तर्कसंगत तरीके से, विवेकपूर्वक तरीके से उपयोग किया जाएगा, जिसका उद्देश्य आधुनिक समाज की स्थापना करना है। मतलब उस संसाधनों का, उन संसाधनों का जो प्रयोग किया जाता है उनका मूल लक्ष्य होता है आधुनिक समाज की स्थापना करना। तो जूनियर क्या कह रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, राजनीतिक आधुनिकीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जो संसाधनों के विवेकपूर्ण, बुद्धिमत्ता या तर्कसंगत विवेकपूर्ण उपयोग पर आधारित है और जिसका उद्देश्य आधुनिक समाज की स्थापना करना हो। ठीक है, जूनियर ने क्या कहा है, राजनीतिक आधुनिकीकरण मतलब क्या होगा कि भाई उस देश में राजनीतिक आधुनिकीकरण हो जाता है जहां संसाधनों का विवेकपूर्ण तरीके से प्रयोग किया जाता है और इनका लक्ष्य होता है एक आधुनिक समाज की स्थापना करना। यस, राजतंत्र से लोकतंत्रीकरण होना ये आधुनिक समाज की तो निशानी है मेरे भाई। ठीक है, चलिए अगली डेफिनेशन बहुत महत्वपूर्ण है, हंटिंगटन की है। किसकी है? हंटिंगटन की है। क्या करें, राजनीतिक आधुनिकीकरण एक ऐसी बहुपक्षीय बहुपक्षीय जिसमें अनेकों आयाम होते हैं, जिसके लिए मैंने अलग से यहाँ नोट भी कर दिया डॉक्टर एस पी वर्मा के लिए हम बहुपक्षीय प्रक्रिया के रूप में ध्यान दीजिएगा। एक ऐसी बहुपक्षीय प्रक्रिया, बहुपक्षीय मतलब यह है कि सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जनसंख्या के स्तर पर इन सभी में परिवर्तन होता है और वो परिवर्तन विवेकपूर्ण होता है, बुद्धिसंगत होता है, तर्कसंगत होता है। मतलब राजनीतिक आधुनिकीकरण तभी होगा जबकि मनोवैज्ञानिक, बौद्धिक, जनसंख्या, सामाजिक और आर्थिक इन सभी स्तरों पर परिवर्तन होगा और वो परिवर्तन विवेकपूर्ण होना चाहिए, बुद्धिसंगत होना चाहिए, तर्कसंगत होना चाहिए। यस, तो फिर से दोहराऊं, हंटिंगटन क्या करें, राजनीतिक आधुनिकीकरण एक ऐसी बहुपक्षीय प्रक्रिया, देखो समझेंगे, एक ऐसी बहुपक्षीय प्रक्रिया, बहुपक्षीय प्रक्रिया मतलब यह है कि भाई मनोवैज्ञानिक, बौद्धिक, जनसंख्या, सामाजिक, आर्थिक, इन सभी स्तरों में विवेकपूर्वक तरीके से परिवर्तन होना चाहिए। प्रक्रिया है जिसमें मानवीय विचार, आप ध्यान दें, मानवीय विचार और प्रक्रियाओं के सभी क्षेत्रों में परिवर्तन शामिल होते हैं। मतलब राजनीतिक आधुनिकीकरण तभी होगा जबकि सभी क्षेत्रों में सामाजिक, आर्थिक, मनोवैज्ञानिक, बौद्धिक, जनसंख्या के स्तर पर लोगों के विचारों में परिवर्तन आए और उनकी प्रक्रियाओं के सभी क्षेत्रों में परिवर्तन शामिल है। लेकिन ये परिवर्तन कैसा है? विवेकपूर्ण परिवर्तन होना चाहिए, विवेकपूर्ण परिवर्तन होना चाहिए, ये आपको ध्यान में रखना है। तो वास्तविक रूप में जो राजनीतिक आधुनिकीकरण है वो एक बहुपक्षीय प्रक्रिया है। मतलब केवल राजनीतिक क्षेत्र में परिवर्तन आने से राजनीतिक आधुनिकीकरण नहीं होगा, नो, सामाजिक क्षेत्र में भी, आर्थिक क्षेत्र में भी, इसी के साथ में मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में, बौद्धिक क्षेत्र में और जनसंख्या के स्तर पर परिवर्तन होना चाहिए और परिवर्तन विवेकपूर्ण होना चाहिए। सभी क्षेत्रों में यदि परिवर्तन होता है तो ही वहाँ पर राजनीतिक आधुनिकीकरण होगा। यस, ठीक है। अब ये देखिएगा, हमने आपको जेम्स एस कोलमैन की परिभाषा दी है, क्लाइड डी वेल जूनियर की परिभाषा दी है, हंटिंगटन की परिभाषा दी है। ये तीन परिभाषाएं हमने दी हैं, इनको आप नोट कीजिएगा मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों। मैं आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे राजनीतिक आधुनिकीकरण क्या है, मैं किस तरफ संकेत कर रहा हूँ, मैं सामान्य रूप में बता रहा हूँ आपको। देखिए भाई, वास्तव में राजनीतिक आधुनिकीकरण का मैं सामान्य अर्थ बता रहा हूँ, समझें भाई। राजनीतिक आधुनिकीकरण का सीधा साधा सा मतलब होता है कि जब किसी भी देश के अंतर्गत जो परिवर्तन होता है वह परिवर्तन विवेकपूर्ण हो और वो परिवर्तन सभी क्षेत्रों में हो, सामाजिक क्षेत्र में भी हो, आर्थिक क्षेत्र में भी हो, मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में भी हो, जनसंख्या के क्षेत्र में भी हो, बौद्धिक स्तर पर भी हो, और इसी के साथ में जो राजनीतिक संरचनाएं हैं, राजनीतिक संस्थाएं हैं, इनमें भी विवेकपूर्ण तरीके से परिवर्तन हो और इन सभी परिवर्तनों का लक्ष्य होता है एक आधुनिक समाज की स्थापना करना और परंपरागत समाज से एक प्रकार से बहुत आगे बढ़ जाना। यही राजनीतिक आधुनिकीकरण है। राजनीतिक आधुनिकीकरण इसलिए कहते हैं कि राजनीति के क्षेत्र में भी वास्तविक रूप में जो संरचनाएं, जो संस्थाएं, उनमें विवेकपूर्वक तरीके से परिवर्तन आ जाता है। मतलब ऐसी राजनीतिक व्यवस्थाओं के अंतर्गत ये नहीं कहा जाएगा कि भाई चाहे राजा बालक ही क्यों ना हो, उसके आदेशों का पालन करना चाहिए। क्यों? क्योंकि राजा तो देवतुल्य है। नो, ऐसी राजनीतिक व्यवस्थाओं में ऐसा नहीं माना जाएगा। यहाँ तो जो भी बात मानी जाएगी वह तर्कसंगत तरीके से मानी जाएगी। इसलिए आप देखिएगा धीरे धीरे राजतंत्र का लोकतंत्रीकरण होता जा रहा है। यस, अब राजनीतिक आधुनिकीकरण का मैंने यहाँ सामान्य अर्थ भी नोट कर दिया है, आप नोट कीजिएगा। राजनीतिक आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में पुरानी अथवा परंपरागत राजनीतिक व्यवस्था को आधुनिक राजनीतिक व्यवस्था में रूपांतरित करने का प्रयत्न रहता है। मतलब राजनीतिक आधुनिकीकरण में वास्तविक रूप में जो परंपरागत राजनीतिक व्यवस्थाएं हैं उनको आधुनिक राजनीतिक व्यवस्थाएं बनाने का प्रयास किया जाता है। जैसे राजतंत्र से लोकतंत्रीकरण की जो प्रक्रिया है भाई, वो राजनीतिक आधुनिकीकरण का ही तो संकेतक है। यस, समझ गए होंगे। चलिए, अब ये परिभाषाएं मैंने दी हैं। इसके बाद में लास्ट में जो कि विशेषकर यूपीएससी एग्जाम में यूजीसी नेट में पूछा जाता है, क्या डॉक्टर एसपी वर्मा की बात लेते हैं हम। वास्तव में डॉक्टर एसपी वर्मा ने अपनी पुस्तक लिखी है मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरी, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत। राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों को तो इस पुस्तक का अध्ययन करना ही चाहिए। यस, बहुत गंभीर किताब है, इसलिए इस पुस्तक के बारे में मेरे विचार ये हैं कि राजनीति विज्ञान के तो सभी विद्यार्थियों की इस पुस्तक का अध्ययन करना ही चाहिए, करना ही चाहिए। ठीक है, मैंने स्वयं ने इस पुस्तक को बहुत गहराई से, गंभीरता से पढ़ा है। हाँ, वीडियो के माध्यम से सारी बातें बतलाने में हमें दिक्कत आती है, कारण क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, परंतु जैसे जैसे हमें जो संदर्भ आएगा उस संदर्भ के हिसाब से हम ये बातें बताते रहेंगे। ध्यान दीजिएगा, डॉक्टर एस पी वर्मा ने राजनीतिक आधुनिकीकरण को एक बहुस्तरीय प्रक्रिया बतलाया। ध्यान दीजिएगा, ये भी क्या बताया, बहुस्तरीय प्रक्रिया बतलाया है। इनके अनुसार राजनीतिक आधुनिकीकरण की प्रक्रिया पांच स्तरों पर, पांच स्तरों पर, यस, पांच स्तरों पर, यह एग्जाम पूछा जाता है, पांच स्तरों पर मानवीय चिंतन, कार्यों एवं संबंधों में परिवर्तन करती है। क्या मतलब हुआ? मतलब डॉक्टर एस पी वर्मा ने अपनी पुस्तक मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरी, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत ये कहा है कि भाई राजनीतिक आधुनिकीकरण की जो प्रक्रिया है वह वास्तविक रूप में बहुस्तरीय है। मतलब एक स्तर में परिवर्तन आने से राजनीति आधुनिक नहीं हो सकती है, बल्कि डॉक्टर एस पी वर्मा का कहना है कि पांच स्तरों में परिवर्तन आना चाहिए।
और पांच स्तरों में परिवर्तन हो जाएगा तो ही उस देश की राजनीति आधुनिक हो सकती है, अन्यथा वो राजनीति आधुनिक नहीं हो सकती है। यस, तो यहाँ जो ये पांच स्तर बतलाए हैं डॉक्टर एस पी वर्मा ने, कौन कौन से हैं नोट कीजिएगा। मनोवैज्ञानिक स्तर है, समझते चले एक एक को। अच्छा, मनोवैज्ञानिक स्तर पर तो क्या परिवर्तन होना चाहिए? मनोवैज्ञानिक स्तर पर वास्तविक रूप में जो जनता के परंपरागत मूल्य हैं, जो परंपरागत गंतव्य हैं, उनमें परिवर्तन आना चाहिए, मतलब मूल्यों में परिवर्तन आना चाहिए। दूसरा है बौद्धिक स्तर। बौद्धिक स्तर के ऊपर क्या परिवर्तन आना चाहिए? एस पी वर्मा का कहना है कि बौद्धिक स्तर पर जो जनता का सोचने समझने की शक्ति है, इसी के साथ में जनता की जो जानकारी का स्तर है उसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि हो जानी चाहिए। जनता का जो सोचने समझने का स्तर है वह पूर्ण रूप में आधुनिक हो जाना चाहिए, मतलब जनता को ज़्यादा से ज़्यादा सूचनाओं की जानकारी रखनी चाहिए। यस। तीसरा क्या है? जनसंख्या के स्तर पर परिवर्तन। जनसंख्या के स्तर पर परिवर्तन का मतलब ये है कि यहाँ वास्तविक रूप में जो जनता है उसके जीवन स्तर में परिवर्तन आ जाना चाहिए। क्या कह रहा हूँ? जीवन स्तर में परिवर्तन आ जाना चाहिए, या वास्तविक रूप में सभी की जो आय है उस आय में वृद्धि हो जानी चाहिए। इसी के साथ में वास्तविक रूप में जनसंख्या के स्तर पर यह भी परिवर्तन होना चाहिए कि वास्तविक रूप में यहाँ जो परंपरागतता है उस परंपरागतता से भी इनको मुक्ति का प्रयास करना चाहिए। इसके बाद में चौथा जो इन्होंने स्तर बतलाया है वो है सामाजिक स्तर। अब सामाजिक स्तर पर ही परिवर्तन होना चाहिए। सामाजिक स्तर पर क्या परिवर्तन होना चाहिए? सामाजिक स्तर पर यह परिवर्तन होना चाहिए कि वास्तविक रूप में व्यक्ति की निष्ठा का जो केंद्र है परंपरागत समाज में वो परिवार है, परिवार है। और यहाँ इनका कहना है कि ये निष्ठा के केंद्र में परिवर्तन आना चाहिए, अर्थात परिवार के प्रति जो निष्ठा है इसमें परिवर्तन आए और जो विभिन्न प्रकार के समूह गठित किए जाते हैं उन समूहों के प्रति इसे निष्ठावान बन जाना चाहिए। तो सामाजिक स्तर पर ये परिवर्तन आना चाहिए। और आर्थिक स्तर पर क्या परिवर्तन आना चाहिए? आर्थिक स्तर पर ये परिवर्तन आना चाहिए कि वास्तविक रूप में जो कृषि पर आधारित समाज व्यवस्था है उसमें परिवर्तन हो और कृषि पर आधारित समाज व्यवस्था के स्थान पर वास्तविक रूप में वहाँ तकनीकी और औद्योगिकीकरण के ऊपर बल दिया जाना चाहिए, अर्थात वास्तविक रूप में वहाँ औद्योगिकीकरण को अपना लिया जाए। अगर इस तरीके के परिवर्तन आ जाते हैं तो उसे आर्थिक स्तर पर परिवर्तन कहा जाता है। एस पी वर्मा का कहना है कि इन पांचों स्तरों पर यदि वास्तव में विवेकपूर्वक तरीके से परिवर्तन किया जाता है तो डेफिनेटली उस देश की राजनीति आधुनिक हो सकती है। क्योंकि इन सभी स्तरों में परिवर्तन आएगा तभी जाकर के राजनीतिक स्तर पर पूर्ण रूप में परिवर्तन आएगा, जो कि विवेकपूर्ण होगा, तर्कसंगत होगा। तो यहाँ एस पी वर्मा का कहना है कि आधुनिकीकरण एक बहुस्तरीय प्रक्रिया है, मतलब केवल राजनीतिक संरचनाओं संस्थाओं में ही परिवर्तन आने से राजनीतिक आधुनिकीकरण नहीं होगा, बल्कि इन पांचों स्तरों पर परिवर्तन आने पर ही राजनीतिक आधुनिकीकरण होगा। यस, समझ गए। चलिए अब देखो, मैंने यहाँ आपके लिए नोट कर दिया है आधुनिकीकरण एवं पाश्चात्यीकरण। क्या कि ज़्यादातर विद्यार्थी इन दोनों अवधारणाओं को एक मान लेते हैं, मगर ये एक नहीं है। देखो कैसे भाई, आधुनिकीकरण में जो परिवर्तन होगा, मैंने आपको कहा कि विवेकपूर्वक तरीके से होगा। क्या होगा? विवेकपूर्ण तरीके से होगा। जबकि पाश्चात्यीकरण में कैसा भी परिवर्तन हो सकता है, उसमें तर्क संगतता, बुद्धि संगतता, विवेक संगतता का कोई रोल नहीं होता है। उससे समाज व्यवस्था को नुकसान हो रहा है, लाभ हो रहा है, कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आधुनिकीकरण में तो वास्तविक रूप में जो परिवर्तन होगा उस परिवर्तन से समाज में सुधार होना चाहिए, समाज आगे की तरफ बढ़ना चाहिए, समाज प्रगति करना चाहिए, समाज का बिगाड़ नहीं होना चाहिए, समाज का विघटन नहीं होना चाहिए। पाश्चात्यीकरण में समाज का बिगाड़ होगा, विघटन होगा, पीछे की तरफ जाएगा, जबकि आधुनिकीकरण पीछे की तरफ नहीं जाएगा, समाज प्रगति करेगा, समाज का सुधार होगा। यह सब समझिए। यहाँ आधुनिकीकरण पाश्चात्यीकरण को समझने के लिए मैंने दो बिंदु बनाए हैं आपके लिए। क्या कि आधुनिकीकरण एक मूल्य युक्त अवधारणा है। नोट कीजिएगा, आधुनिकीकरण एक मूल्य युक्त अवधारणा है, मतलब आधुनिकीकरण में किसी भी प्रकार से कोई परिवर्तन किया जाएगा तो वास्तविक रूप में यहाँ समाज के मूल्यों को ध्यान में रखा जाएगा, समाज को साध्य हैं, गंतव्य हैं, उनको ध्यान में रखा जाएगा। वास्तविक रूप में किसी भी रूप में ऐसा कोई परिवर्तन नहीं होगा जो कि समाज के मूल्यों के साथ खिलवाड़ करे। जबकि पाश्चात्यीकरण के अंतर्गत वास्तविक रूप में जो परिवर्तन होगा उस परिवर्तन का मूल्यों से कोई लेना देना नहीं है। समाज के कौन से मूल्य उच्च हैं, कौन से मूल्य घटिया हैं, निम्न हैं, इंसान इनका कोई लेना देना नहीं है। यहाँ तो जैसा जो भी है परिवर्तन हो रहा है वो ठीक है, चाहे उससे समाज व्यवस्था का विघटन हो, समाज व्यवस्था का विचलन हो, समाज को नुकसान हो, समाज का बिगाड़ हो, इससे इनका कोई लेना देना नहीं है। इसलिए आधुनिकीकरण मूल्य युक्त अवधारणा है, पाश्चात्यीकरण मूल्य मुक्त, मुक्त वैल्यू फ्री। क्या है ये? वैल्यू फ्री, मूल्य मुक्त अवधारणा, मूल्य से इनका कोई लेना देना नहीं है। यस, दूसरा है आधुनिकीकरण तर्कसंगत विवेकपूर्ण अवधारणा है। मैं आपको बता चुका हूँ यहाँ फर्स्ट में कि आधुनिकीकरण भाई यहाँ जो परिवर्तन होता है ना, सच में विवेकपूर्ण तरीके से होता है, तर्कसंगत तरीके से होता है। यहाँ स्पष्ट रूप में हम कह सकते हैं कि जो भी परिवर्तन होगा उस परिवर्तन से समाज की प्रगति होगी, समाज आगे की तरफ बढ़ेगा, समाज का बिगाड़ नहीं होगा, समाज का विघटन नहीं होगा इसमें। जबकि पाश्चात्यकरण भौतिकवादी या आडंबरी अवधारणा है, भौतिकवादी या आडंबरी अवधारणा है। क्यों? क्योंकि इसमें जो भी परिवर्तन किया जाता है वो विवेकपूर्ण नहीं होता है भाई, चाहे समाज का बिगाड़ हो, समाज का विघटन हो, विचलन हो, समाज कितना ही पीछे की तरफ धकेल दिया जाए, इसे इनका कोई लेना देना नहीं है। बस इनको तो जैसा जो जी चाहे उसको स्वीकार कर लिया जाता है। मैंने क्या एग्जाम्पल दिया ना फैशन के क्षेत्र में, बाकी और कितने ही आपको मैं एग्जाम्पल दे सकता हूँ, लेकिन विशेषकर आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं कि भी आज फैशन की दुनिया में हम देखते हैं कि जो हम कपड़े पहनते हैं, आज हमने पश्चिमी संस्कृति को स्वीकार कर लिया है, जबकि पश्चिम वाले हमारी संस्कृति को ले रहे हैं। उन्होंने वहाँ वास्तविक रूप में जो पैंट शर्ट हैं या महिलाओं के जो वस्त्र हैं, कुछ देशों के अंतर्गत वास्तविक रूप में ऐसी जो है नियम बना दिए गए हैं कि वे अंग प्रदर्शन नहीं होना चाहिए, जबकि हमारे यहाँ तो वास्तविक रूप में अंग प्रदर्शन ही किया जाता है। तो कपड़े पहनने का कहाँ मतलब हुआ? मेरा कहने का मतलब ये है कि वास्तविक रूप में जो हम कपड़े पहनते हैं, वस्त्र पहनते हैं, उसमें जब हमारे अंगों का प्रदर्शन हो रहा है तो जो अंगों का प्रदर्शन करना है, नए नए कपड़े हम इस रूप में पहनते हैं, फैशन के रूप में पहनते हैं, धुन के रूप में पहनते हैं, जो वास्तव में आधुनिकीकरण नहीं है बल्कि पाश्चात्यकरण। क्यों? क्योंकि आधुनिकीकरण में विवेक पूर्ण तरीके से परिवर्तन होगा और हमारी संस्कृति कभी भी इस बात की इजाज़त नहीं देती है कि हम अंग प्रदर्शन करें। यस, तो अंग प्रदर्शन करना फैशन या धुन के क्षेत्र में मैंने आपको जो एग्जाम्पल दिया है वो वास्तविक रूप में जो नए नए कपड़ों का शौक है, मतलब इस रूप में पहने जाते हैं कि अगर पैंट या मैं मतलब स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों के ऊपर एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि उन कपड़ों को काट लिया जाता है, फिर उनको पहना जाता है। पीछे से भी हम देखते हैं यहाँ से कट, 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 ठीक है। या ये जो परिवर्तन है ये विवेकपूर्ण है? नहीं, ये तो ये है, ये मूल्यों से कोई लेना देना नहीं है। और आडंबरी अवधारणा तो आडंबर है, दिखावा है। तो इसलिए आधुनिकीकरण और पाश्चात्यकरण ये दोनों अलग हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, राजनीतिक आधुनिकीकरण को समझना हो तो आधुनिकीकरण पाश्चात्यकरण में अंतर समझना बेहद जरूरी है। और राजनीतिक आधुनिकीकरण तभी समझेंगे जब आप आधुनिकीकरण को ठीक से समझ जाएंगे, और आधुनिकीकरण को तभी समझेंगे जबकि आप पाश्चात्यकरण को समझ जाएंगे। यस, ये हो गया राजनीतिक आधुनिकीकरण का अर्थ और परिभाषा। आज की वीडियो हमने केवल राजनीतिक आधुनिकीकरण क्या है इससे संबंधित बात की है। अगली वीडियो में हम राजनीतिक आधुनिकीकरण के लक्षण या विशेषताएं लेंगे, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। प्रत्येक प्रतियोगिता परीक्षा में उससे संबंधित डेफिनेटली एक प्रश्न पूछा जाता है, तो इसके बारे में हम नेक्स्ट डे बात करेंगे। Thank you very much, thank you very much.